हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले हैं Honda Amaze CNG के बारे में। तो आप सोच रहे होंगे कि सीएनजी कब लॉन्च हो गई भाई Honda Amaze के अंदर, तो भाई ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुई है। कंपनी ने टाइप कर लिया है सीएनजी कंपनी के साथ और आपको गाड़ी में लगा के दे रही है, जिसके लिए आपको लगभग देना पड़ेगा अठहत्तर हज़ार रुपये। और होंडा से सीएनजी लगवाने के फ़ायदे क्या हैं कि आपकी वारंटी अवॉइड नहीं होगी और यहाँ पे आप बेस से लेकर टॉप तक किसी भी वेरिएंट में सीएनजी लगवा सकते हैं, चाहे वो मैनुअल हो चाहे ऑटोमेटिक। अभी आपके सामने सबसे बेस ई वेरिएंट खड़ा हुआ है मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में और इसमें सीएनजी लगी हुई है। आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करने वाले हैं, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कलर चॉइसेस की। तो अभी आप देख रहे हैं व्हाइट कलर को, इसके अलावा ब्राउन, रेड, सिल्वर, ग्रे बहुत सारी कलर चॉइसेस देखने को मिल जाती हैं। इंजन आपको Honda Amaze के अंदर एक ही मिलता है, 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन, जो पेट्रोल में निकाल के देता है नब्बे बी एच पी और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। जाहिर सी बात है सीएनजी लेंगे तो पावर थोड़ा सा कम हो जाएगी, लेकिन माइलेज आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, 25 से 26 किलोमीटर पर केजी तक का। वारंटी की बात की जाए तो 3 साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है, आप इसको एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। की की बात की जाए तो सबसे बेस वेरिएंट है, यहाँ पे ऐसे कुछ नॉर्मल सी की मिलती है, होंडा की ब्रांडिंग है। सेंट्रल लॉकिंग आप इसमें बाद में लगवा सकते हैं और आफ्टर मार्केट या शोरूम से। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो फ्रंट प्रोफाइल में देखेंगे होंडा की ब्रांडिंग है, होंडा का लोगो, ग्रिल आपको बेस से लेकर टॉप तक यही मिलती है, क्रोम ग्रिल है, काफ़ी बढ़िया शानदार सी लगती है। हेलोजन में हेडलैम्प्स हैं, बगल में आपको टायर इंडिकेटर और पार्किंग लाइट देखने को मिल जाएगी। फॉग लैम्प्स नहीं आते, जाहिर सी बात है, सबसे बेस वेरिएंट है, क्रोम ट्रीटमेंट है। जो गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है वो है भाई 170 मिलीमीटर्स का। ये तो गई फ्रंट फेस की बात, काफ़ी सुंदर से लग रहे हैं लुक्स। ऊपर बोनट पे देखेंगे तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस, यहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो पीछे आपको मिलता है पावर एंटीना। अगर स्टार्टिंग प्राइस की बात करें तो इसका जो बेस वेरिएंट है सात लाख बीस हज़ार एक्स शोरूम से स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है नौ लाख छियानवे हज़ार एक्स शोरूम तक। साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलने वाले हैं। डायमेंशंस की बात की जाए तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, सोलह सौ पंचानवे एम एम इसकी विड्थ है और पंद्रह सौ एक एम एम आपको हाइट देखने को मिलती है। बेस वेरिएंट के अंदर आपको 14 इंच के स्टील व्हील दिए जाते हैं, व्हील कवर्स नहीं आते बेस में, आप बाद में लगवा सकते हैं। जेके के टायर्स मिलते हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो 175, 65, आर फोर्टीन का देखने को मिल जाएगा। टॉप में जाएंगे तो एलॉयस मिलते हैं। फेंडर पे टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो manually adjustable and manually foldable है। मैट ब्लैक फिनिश में रहने वाले हैं। हायर वेरिएंट में आपको इलेक्ट्रिक ओ आर वी एम देखने को मिल जाते हैं, जिनको आप इलेक्ट्रिक वे फोल्ड भी कर सकते हो, एडजस्ट भी कर सकते हो। ये इसके ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स। अगर इसके फ्रंट डैशबोर्ड को दिखाऊं तो भाई ये देख लो, डुअल टोन कलर में देखने को मिलता है, काफ़ी शानदार लग रहा है। कोई भी ऑडियो सिस्टम नहीं आता सबसे बेस वेरिएंट के अंदर। रियर में ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको मिलती हैं डिस्क ब्रेक। अब चलते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ।
तो भाई रियर से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको लुक्स मिलने वाले हैं Honda Amaze के अंदर। सेंटर में होंडा की ब्रांडिंग है, अमेज की बैजिंग है, एक साइड आपको मिल जाती है आई वी टेक पेट्रोल इंजन की बैजिंग। एक एक चीज़ को कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं रूफ से। तो यहाँ पे मिलता है आपको पावर एंटीना, कोई डिफॉगर वाइपर नहीं मिलने वाला, हाई माउंट स्टॉप लैंप है, यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग। साइड में देखेंगे आई वी टेक पेट्रोल इंजन की बैजिंग, यहाँ पे आपको मिल जाती है अमेज की बैजिंग। यहाँ पे आपको जो टेल लैंप्स ऑफर किए जा रहे हैं सी शेप्ड में है, लेकिन आपको हेलोजन में यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं। चार पार्किंग सेंसर्स हैं, नीचे देखेंगे तो क्रोम ट्रीटमेंट, बाकी रिफ्लेक्टर नहीं आते सबसे बेस वेरिएंट के अंदर। बाकी यहाँ पे आपको मिल जाता है सीएनजी और पेट्रोल का एक्सेस। पेट्रोल में आपको मिलती है 35 लीटर की टैंक कैपेसिटी और सीएनजी में लगभग आप 8 से 9 केजी तक गैस डलवा सकते हैं। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं। तो यहाँ पे आपको कोई भी एक्सेस नहीं मिलता खोलने का, उसके लिए आपको जाना पड़ेगा इसके फ्रंट कैबिन में या अपनी चाबी से भी इसको खोल सकते हैं। यहाँ पे लीवर आपको दिया गया इसको ओपन करने के लिए। तो ये देख लो भाई, यहाँ पे लगा हुआ है सीएनजी टैंक जो कि 60 लीटर का है। आराम से इसके अंदर आप 8 से 9 केजी तक गैस डलवा सकते हैं, आपके पेट्रोल पंप के प्रेशर पे डिपेंड करता है। और ये टैंक भाई प्लांट से लग के नहीं आता है, आपकी डिमांड पे जो है शोरूम वाले लगवा के आपको देने वाले हैं, जिसके लिए आपको पे करना पड़ता है अठहत्तर हज़ार रुपये। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पे रखी हुई मिल जाएंगी। और सीएनजी टैंक लगने के बाद भी आपको अच्छा खासा स्पेस वगैरह देखने को मिल जाता है। तो माइलेज आपको मैं बता ही चुका हूँ, आराम से 25 से 26 तक का निकाल सकते हैं, आपके चलाने पे डिपेंड करेगा। तो अगर आपको भाई Honda Amaze के अंदर सीएनजी चाहिए तो आपके लिए परफेक्ट ऑप्शन ये रहने वाला है। चलिए बूट को करते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स में। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो पूरा आपको बेज फिनिश में देखने को मिल जाता है, ब्लैक पार्ट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे डोर ओपनर है, पाउंडो के कंट्रोल्स है, नीचे स्पीकर के लिए जगह है, यहाँ पे आपको मिल जाता है बॉटल होल्डर। रियर कैबिन में इतना कुछ आपको मिलने वाला है। लेग रूम, हेड रूम देख लीजिए, दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट कर पाओगे। फैब्रिक की सीट्स रहने वाली हैं, आप इसमें बाद में सीट कवर लगवा सकते हैं। अब चलिए अंदर बैठ के स्पेस वगैरह देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। नी रूम देख लो, लेग रूम देख लो भाई, अंडर थाई सपोर्ट भी आपको ठीक ठाक मिल रहा है। स्पेस की भाई कोई यहाँ दिक्कत नहीं रहने वाली है। अगर सेंटर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है कुछ स्पेस। ये अंदर का पूरा इंटीरियर, यहाँ पे ग्रैब हैंडल, दो दो हेडरेस्ट जिनको आप एडजस्ट नहीं कर पाओगे। ऊपर रूफ लाइट है जो कि हेलोजन में रहने वाली है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो रियर से ऐसा कुछ दिखेगा, कोई भी ऑडियो सिस्टम नहीं आता सबसे बेस वेरिएंट के अंदर। आप चलते हैं इसके फ्रंट ड्राइवर सीट पे। तो ये रहे इसके डोर हैंडल्स। डोर ट्रिम आपको सेम रियर की तरह देखने को मिलता है यहाँ पे बेज फिनिश में। ऊपर देखेंगे तो डोर ओपनर है, पाउंडो के कंट्रोल्स हैं, नीचे स्पीकर के लिए जगह है, यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस। फ्रंट कैबिन में देखेंगे तो इतना कुछ स्पेस है। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको भी आप एडजस्ट नहीं कर पाओगे। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड हो गया। ये रहे इसकी फैब्रिक की सीट्स, यहाँ से आप इनको रिक्लाइन कर सकते हैं। नीचे आपको बूट ओपनर दिया गया है, यहाँ पे manual A B C pedals, fuel cap opener है, बोनट ओपनर आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आपको सीएनजी कन्वर्टर देखने को मिलता है। साइड में देखेंगे तो यहाँ पे हेडलाइट लेवलर, एसी के वेंट्स।
अब आ चुके हैं इसके भाई फ्रंट कैबिन में। ये रही इसकी की। चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं। तो इसको हम लगा देते हैं यहाँ पे और भाई गाड़ी का इग्निशन ऑन करते ही आपको मिलता है यहाँ पे एनालॉग क्लस्टर। इधर देख लीजिए आरपी मीटर है, इधर आपको मिलता है स्पीडोमीटर जिसके अंदर आपको मिलती है 180 तक की टॉप स्पीड। बीच में छोटी सी एमआईडी है जिसके अंदर आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। एंड इस एमआईडी को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस लीवर के थ्रू आप trip A, trip B, mileage, range वगैरह सारी चीज़ें देख पाएंगे। ये तो हो गई क्लस्टर के बाद। स्टीयरिंग की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलता है। यहाँ पे होंडा की ब्रांडिंग है, यहाँ पे वाइपर के कंट्रोल्स, इधर आपको मिल जाएंगे हेडलैम्प के कंट्रोल्स।
अगर एडजस्टमेंट की बात की जाए तो भाई यहाँ पे कोई लीवर नहीं मिल रहा है, मतलब आपको कोई भी एडजस्टमेंट यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है सबसे बेस वेरिएंट के अंदर।
अब आ जाते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल में। तो ऊपर एसी के वेंट्स हैं और भाई ये देख लो यहाँ पे आपको पूरा ही ब्लैंक मिलता है। आपको इसमें बाद में कोई प्लेयर या म्यूजिक सिस्टम जो कुछ आपको लगवाना हो बाद में लगवा सकते हैं, आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। यहाँ पे आपको मिलेगा हैजार्ड का स्विच, मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स हैं। यहाँ पे देखोगे नीचे 12 वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे कुछ स्पेस है, दो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे कप होल्डर्स। ये इसका 5 speed manual transmission, manual hand brake है यहाँ पे। और नीचे यहाँ पे आपको मिल जाएगा कुछ स्पेस। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो ग्लव बॉक्स में भी आपको इतना कुछ स्पेस देखने को मिलता है। एयरबैग्स आपको यहाँ पे दो ही मिलने वाले हैं, ऊपर मैनुअल डे नाइट आईआरवीएम है। इधर सनवाइजर में आपको कोई मिरर नहीं मिलेगा। अगर को ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे भी नहीं दिया जा रहा है। विजिबिलिटी देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाली है। ये तो हुई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, देखते हैं इसका इंजन और उसके बाद बात करेंगे गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की।
तो चलिए अब गाड़ी का इंजन हुड खोलते हैं। तो यहाँ पे आपको मिलता है लीवर जिसके थ्रू आप अपने इंजन हुड को खोल सकते हैं। एंड अब आपको दिखाते हैं इसका इंजन।
तो ये है भाई 1200 सीसी का आई वी टेक पेट्रोल इंजन, जो निकाल के देता है 90 बी एच पी की पावर और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क। पेट्रोल में आराम से आप 16 से 17 तक का माइलेज इससे निकाल सकते हैं। अभी इसमें लगी हुई सी एन जी, तो सारी चीज़ें आप सी एन जी की यहाँ पे देख पा रहे होंगे। बाकी वाइपर में पानी वगैरह आप यहाँ से डाल सकते हो। तो इंजन देख लीजिए, ऐसा कुछ आपको देखने को मिलता है। चलिए इसको कर देते हैं क्लोज।
तो इसके अंदर आपको A B S with E B D, power door locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor और यहाँ पे आपको दिए जा रहे हैं दो एयरबैग्स। प्राइसिंग की बात की जाए तो भाई सबसे बेस ई वेरिएंट है सात लाख बीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग लगभग आठ लाख तीस हज़ार रुपये की ऑन रोड लखनऊ पड़ती है। ये मैं पेट्रोल के प्राइसेस आपको बता रहा हूँ। सी एन जी के आप अलग से अठहत्तर हज़ार रुपये इसमें ऐड कर लीजिए। तो ये थी Honda Amaze CNG। कैसे लगी आपको नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप होंडा की कोई भी कार प्लान कर रहे हैं लखनऊ के अंदर तो आप विजिट कर सकते हैं ARACELI HONDA Kanpur Lucknow। यहाँ पे आपको बहुत अच्छी अच्छी डील देखने को मिल जाती है होंडा कार्स के अंदर। तो ये थी Honda Amaze, कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।